Question number twenty two, redemption of preference share का question number twenty two. Question number twenty two में नई चीज़ क्या मिलेगी? तो यहाँ पर तुमको मिलेगा देखने को redemption by issue of equity share and debenture. यहाँ पर इक्विटी शेयर भी इशू की जा रही है और डिवेंचर भी इशू की जा रही है। क्वेश्चन देखोगे तो पता चलेगा कि company has four thousand six percent redeemable preference share of rupees hundred each fully paid. The company decide to redeem the share on 31st March 2016 at a premium of, of 5%. For this, the company made the following issues. क्या क्या किया है भैया? सबसे पहले किया है 1000 equity share 100 each at premium 10%. Second है 1006% debenture of rupees 100 each. एक तो एक हज़ार सौ रुपया वाली दस परसेंट प्रीमियम पर इक्विटी शेयर इशू किया है। सेकेंड एक हज़ार छः परसेंट डिवेंचर सौ रुपया वाले इशू किया है। The issue was fully subscribed and allotment were made. The redemption was duly carried out. The company has sufficient profit. Company के पास सफिशियंट प्रॉफिट है। अगर जितना प्रॉफिट तुमको घटता है, जरूरत पड़ता है सीआरआर के लिए, प्रीमियम रिडम्पशन का एडजस्टमेंट करने के लिए, तो जितना प्रॉफिट चाहिए तुम्हारे पास है ऑलरेडी, ये क्लियर बोल दिया। Give journal entries, record the above transaction. अब देखो यहाँ पर प्रॉब्लम क्या है कि हमको पहली बार देखने को मिल रहा है कि इक्विटी शेयर और डिवेंचर दोनों इशू कर रहा है। तो इक्विटी शेयर और डिवेंचर दोनों इशू करेंगे। देखो बड़ा सिंपल से इसका एंट्री देखोगे, एंट्री देखो यहाँ पर हमने दिखाया है, सबसे पहले bank account debit, equity share capital and security premium, एक लाख दस हज़ार, एक लाख प्लस दस हज़ार प्रीमियम, एक लाख दस हज़ार का हमने इशू कर दिया इक्विटी शेयर। यहाँ तो हमको लगता है कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। सेकंड है, हमने डिवेंचर इशू किया है तो bank account debit to six percent debenture account. अब लगता है मेरे को कि यहाँ भी तुम लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। नेक्स्ट जो बात आती है वो क्या है, पीएल से सीआरआर कितना बनाएंगे, तो हम देखेंगे कि हमको रिडम्पशन कितना करना है। हमने रिडम्पशन किया six percent preference share capital four thousand सौ रुपया वाली चार लाख, उस पर ट्वेंटी पर, उस पर टेन परसेंट है ना, ट्वेंटी फाइव परसेंट है, फाइव परसेंट प्रीमियम हमारा हो गया twenty thousand to share holder, यानी हमको चार लाख रुपया चाहिए। और इसको देखने से पता चलता है कि एक लाख रुपया इक्विटी शेयर से या एक लाख रुपया डिवेंचर से पैसा आ गया है, मतलब दो लाख रुपया हमारे पास आ चुका है और दो लाख की जरूरत है।
लेकिन हम देख रहे हैं कि सर डिबेंचर का इस्तेमाल कर सकते हैं, डिबेंचर का इस्तेमाल हम कर सकते हैं, तो नहीं। देखो नई कंपनी एक्ट 2013 का सेक्शन टू, सेक्शन 55 कहता है, कंपनी एक्ट, कंपनी एक्ट तुम्हारा 2013 में सेक्शन 55 कहता है, सेक्शन 55 कहता है कि तुम ऐसा काम नहीं कर सकते हो, तुम ऐसा काम नहीं कर सकते हो। मतलब क्या नहीं कर सकते सर? तो इक्विटी शेयर, प्रेफरेंस शेयर को रिडम्बल करने के लिए शेयर इशू कर सकते हो या प्रॉफिट और फंड का इस्तेमाल कर सकते हो, डिवेंचर का इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। नई डिवेंचर इशू करके उसका इस्तेमाल कर लें, ऐसा पॉसिबल नहीं है। आप डिवेंचर का इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। सेक्शन 55 में क्लियर बताया है कि आप डिवेंचर का इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। ओके, कोई दिक्कत? तब देखो यहाँ पर हमने क्या किया कि सर एक लाख रुपया ही हमने इस्तेमाल किया, टोटल एक लाख रुपया इस्तेमाल किया, और चार लाख में एक लाख जाएगा तो तीन लाख की जरूरत पड़ेगी, इसलिए तीन लाख का हमने सीआरआर बनाया। तीन लाख रुपए का हमने क्या किया, सीआरआर बनाया, capital redemption reserve CRR create किया चार लाख। अब देखो यहाँ पर सिक्योरिटी प्रीमियम का हमने इस्तेमाल किया, हमारे पास सिक्योरिटी प्रीमियम दस हज़ार रुपया यहाँ आया है, उस दस हज़ार को हमने इस्तेमाल किया और स्टेटमेंट पीएल से टोटल बीस हज़ार का हमारा प्रीमियम था रिडम्पशन पे, बीस हज़ार इस्तेमाल कर लिया, और उसके बाद प्रीफरेंस शेयर होल्डर को हमने पेमेंट कर दिया चार लाख बीस हज़ार। कोई दिक्कत?